नमस्कार, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं satyahindi.com। एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर।
जापान के टोक्यो में मंगलवार को क्वाड देशों की बैठक हुई। इसमें भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान के प्रमुखों ने हिस्सा लिया। हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव का मुकाबला करने के लिए बने इस समूह की बैठक में कोरोना 19 के रोकथाम के लिए उठाए गए कदम, वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा, जलवायु तकनीक, साइबर स्पेस और बुनियादी ढांचे सहित कई अलग अलग विषयों पर चर्चा हुई। इस दौरान सैटेलाइट आधारित समुद्र की निगरानी पर सहमति भी बनी, जिससे चीन की गतिविधियों पर नजर रखी जा सके। क्वाड नेताओं की शिखर बैठक में शामिल होने के लिए जापान की राजधानी टोक्यो में जुटे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति ने आज मुलाकात की और द्विपक्षीय वार्ता में आपसी संबंध को नई ऊंचाइयों पर ले जाने का संकल्प लिया। जो बाइडन ने मंगलवार को प्रधानमंत्री मोदी से कहा कि वो भारत के साथ अमेरिका की साझेदारी को सबसे घनिष्ठ बनाने के लिए प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने कहा कि बहुत कुछ है जो दोनों देश एक साथ कर सकते हैं और करेंगे भी। द्विपक्षीय बैठक में प्रधानमंत्री मोदी ने भी कुछ ऐसा ही कहा। मोदी ने कहा कि भारत और अमेरिका की रणनीतिक साझेदारी सही मायने में एक विश्वास की साझेदारी है। कई क्षेत्रों में हमारे समान हितों ने इस विश्वास के रिश्ते को मजबूत किया है। हमारे बीच व्यापार और निवेश में भी लगातार विस्तार हो रहा है, हालांकि हमारी ताकत से बहुत कम है। भारतीय प्रधानमंत्री ने भी इस साझेदारी में बहुत संभावनाएं देखी। वहीं अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने क्वाड शिखर सम्मेलन के बाद प्रधानमंत्री मोदी के साथ द्विपक्षीय बैठक के दौरान भारत के कोविड टीकाकरण प्रयासों की प्रशंसा की। पीटीआई की रिपोर्ट के अनुसार बाइडन ने कहा कि उन्हें खुशी है कि दोनों देश वैक्सीन उत्पादन, स्वच्छ ऊर्जा पहल का समर्थन करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि हम Bharat America vaccine action programme का नवीनीकरण कर रहे हैं। जिस वक्त जापान में क्वाड समिट में चारों देश मिल रहे थे, उसी दौरान चीन और रूस के सैन्य विमानों ने एशिया प्रशांत क्षेत्र में गश्त के लिए संयुक्त अभ्यास किया। रूस के रक्षा मंत्रालय ने जानकारी दी। रक्षा मंत्रालय की ओर से कहा गया कि संयुक्त रूप से किया गया अभ्यास जापानी और पूर्वी चीन समुद्र में 13 घंटे तक चला और इसमें रूसी Tu-95 strategic bombers और चीनी शियान H-6 jets शामिल थे। वहीं जापानी रक्षा मंत्री ने कहा कि सरकार ने इन फ्लाइट्स को लेकर रूस और चीन से गंभीर चिंता व्यक्त की थी। उन्होंने कहा ये तब हुआ जब अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान के नेताओं ने क्षेत्रीय सुरक्षा पर बातचीत की। इस एक्सरसाइज के वीडियो को चीनी सरकारी मीडिया ने भी ट्वीट किया है। विधानसभा में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi adityanath ने नेता प्रतिपक्ष अखिलेश यादव पर मुलायम सिंह यादव के पुराने बयान का जिक्र करते हुए हमला बोला। योगी ने अपनी सरकार की कानून व्यवस्था की तारीफ करते हुए कहा कि हमारी सरकार में अपराधियों को माफ नहीं किया जाता। अपराध किसी प्रकार हो वो अक्षम्य है। महिला से जुड़े अपराध पर सरकार और सख्त है। उन्होंने कहा ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, यहाँ अपराधियों के बारे में ये नहीं कहा जाता है कि लड़के हैं गलती कर देते हैं, कोई भी अपराधी हो उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बता दें 2014 में सपा के तत्कालीन प्रमुख मुलायम सिंह यादव ने रेप में फांसी की सजा का विरोध करते हुए कहा था कि लड़के हैं गलती हो जाती है।
ज्ञानवापी मस्जिद मामले की सुनवाई मंगलवार को कोर्ट में शुरू हुई तो अदालत ने बहुत संक्षिप्त निर्देश जारी किया। कोर्ट ने कहा कि ज्ञानवापी केस में 26 मई को अगली सुनवाई ऑर्डर 7 रूल 11 पर होगी। उस दिन वीडियोग्राफी, फोटोग्राफी की कॉपी दी जाएगी। मुस्लिम पक्ष ने वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी की कॉपी मांगी है। अदालत में कार्रवाई शुरू होने से पहले हिंदू सेना ने एक याचिका दायर कर वहां पूजा की अनुमति मांगी। अभी कोर्ट ने इस याचिका पर कुछ नहीं कहा। कोर्ट या तो इस याचिका को इसी मुकदमे के साथ संबंध करेगा या फिर अलग से सुनवाई करेगा। ये स्थिति जल्द ही साफ होने की संभावना है। कोर्ट ने निर्देश दिया है कि पूरी सर्वे रिपोर्ट दोनों पक्षों को दी जाए। कोर्ट ने कहा कि वे सर्वे रिपोर्ट पर उनकी जो भी आपत्ति हो उसे दाखिल करें। इस सर्वे रिपोर्ट में मंदिर पक्ष ने साक्ष्य मिलने का दावा किया है, जिसमें शिवलिंग मिलने का भी दावा किया गया है, जबकि मस्जिद कमेटी पक्ष इसे फव्वारा बता रहा है। मस्जिद पक्ष के इस संबंध में ऐतिहासिक साक्ष्य हैं जो कोर्ट में पेश किए जाएंगे। दिल्ली की एक अदालत में कुतुब मीनार को लेकर सुनवाई के दौरान एएसआई यानी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने बताया कि कुतुब मीनार परिसर के अंदर हिंदू मूर्तियों के अस्तित्व के बारे में कोई इनकार नहीं किया गया, लेकिन संरक्षित स्मारक में पूजा के मौलिक अधिकार का दावा नहीं किया जा सकता है। बार एंड बेंच के अनुसार एएसआई ने स्वीकार किया है कि कुतुब मीनार परिसर के निर्माण के लिए हिंदू और जैन देवताओं के वास्तुशिल्प सदस्यों और छवियों का पुनः उपयोग किया गया। उन्होंने तर्क दिया कि ये प्राचीन स्मारक और पुरातत्व स्थलों और अवशेषों के तहत संरक्षित स्मारकों पर पूजा के अधिकार का दावा करने का अधिकार नहीं हो सकता। बता दें, एएसआई की कोर्ट में यह दलील एक उस याचिका के जवाब में आई जिसमें दावा किया गया था कि दक्षिण दिल्ली में कुतुब परिसर, जिसमें प्रसिद्ध मीनार है, मूल रूप से कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा 12वीं शताब्दी में 27 मंदिरों की जगह पर बनाई गई। इससे पहले यहाँ पर हिंदू और जैन मंदिर थे। याचिका में इन मंदिरों के फिर से जीर्णोद्धार की मांग की गई है। दिल्ली में साकेत जिला न्यायालय ने कुतुब मीनार परिसर के भीतर पूजा और मंदिर की बहाली वाली याचिका पर आदेश को सुरक्षित रख लिया है। अब इस मामले को अतिरिक्त जिला न्यायाधीश निखिल चोपड़ा ने 9 जून को सुनवाई के लिए रखा है। याचिका में आरोप लगाया गया है कि लगभग 27 हिंदू और जैन मंदिरों को उजाड़ कर उसके स्थान पर कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स में कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद बनाई गई। इस मामले की याचिका को सिविल जज ने खारिज कर दिया था। सिविल जज ने खारिज करते हुए ये भी कहा था कि अतीत की गलतियां वर्तमान शांति को भंग करने का आधार नहीं हो सकती हैं और अगर इसकी अनुमति दी जाती है तो संविधान के ताने बाने धर्मनिरपेक्ष चरित्र को नुकसान होगा। वहीं याचिकाकर्ता की ओर से कहा गया है कि यह स्वीकृत स्थिति है कि पिछले 800 साल से इसका उपयोग मुसलमानों द्वारा नहीं किया गया था। जब एक मंदिर जो मस्जिद से बहुत पहले अस्तित्व में था तो इसे बहाल क्यों नहीं किया जा सकता है। वहीं कोर्ट ने इसको लेकर पूछा कि अगर ये मान भी लेते हैं तो सवाल है जो अधिक महत्वपूर्ण है, क्या अब आप इसे किस आधार पर बहाल करने का दावा कर सकते हैं? अब आप चाहते हैं कि स्मारक का जीर्णोद्धार कर मंदिर में तब्दील कर दिया जाए। कोर्ट ने कहा कि मेरा सवाल यह है कि आप ये कैसे दावा करेंगे कि वादी को ये मानने का कानूनी अधिकार है कि लगभग 800 साल पहले मौजूद था। लाइव लॉ के अनुसार कोर्ट ने एक हल्के अंदाज में कहा कि देवता पिछले 800 वर्षों से बिना पूजा के जीवित हैं, उन्हें ऐसे ही रहने दें।
पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने मंगलवार को अपने स्वास्थ्य मंत्री विजय सिंगला को कैबिनेट से हटा दिया। विजय सिंगला पर भ्रष्टाचार के आरोप थे। कैबिनेट से हटाने के बाद सिंगला को पंजाब सरकार की एंटी करप्शन ब्रांच ने गिरफ्तार कर लिया है। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा, यह आम आदमी पार्टी सरकार की भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की राजनीति का उदाहरण है। देखना होगा कि विजय सिंगला क्या विधायक के पद से भी इस्तीफा देंगे या नहीं। विजय सिंगला ने विधानसभा चुनाव में प्रसिद्ध जाने माने पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला को शिकस्त दी थी। विजय सिंगला पर आरोप है कि उन्होंने स्वास्थ्य महकमे में ठेकों के बदले 1% कमीशन की मांग की थी और जांच में उनके खिलाफ ठोस सबूत भी मिले हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान के द्वारा स्वास्थ्य मंत्री विजय सिंगला को कैबिनेट से हटाने के फैसले की सराहना की। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भगवंत मान का एक वीडियो साझा करते हुए पोस्ट किया, भगवंत मान पर गर्व है, आपकी कार्रवाई ने मेरी आंखों में आंसू ला दिए हैं, पूरे देश को आज आप पर गर्व है। बता दें, इससे पहले अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली का मुख्यमंत्री रहते हुए साल 2015 में दिल्ली की सरकार में इसी तरह की कार्रवाई की थी। दिल्ली हाईकोर्ट ने मंगलवार को पंजाब पुलिस द्वारा दायर एक याचिका पर नोटिस जारी किया, जिसमें भाजपा प्रवक्ता तजिंदर पाल सिंह बग्गा की हालिया गिरफ्तारी के संबंध में दिल्ली पुलिस द्वारा दर्ज अपहरण को लेकर की गई एफआईआर को रद्द करने की मांग की गई। अदालत ने दिल्ली पुलिस, बग्गा और अन्य को 4 सप्ताह के भीतर अपना जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया और मामले को आगे की सुनवाई के लिए 26 जुलाई को सूचीबद्ध किया। हालांकि जस्टिस अनु मल्होत्रा ने पंजाब सरकार की एक अन्य याचिका पर नोटिस जारी नहीं किया, जिसमें दिल्ली की एक अदालत द्वारा बग्गा की तलाशी और उसके बाद पंजाब पुलिस की हिरासत से रिहाई को लेकर आदेश को रद्द करने की मांग की गई थी। कोर्ट ने कहा वो मामले से जुड़ी फाइलों को पढ़ेंगे और 26 मई को इस पर दोबारा विचार करेगा। हाल ही में कई आरोप लगा के कांग्रेस पार्टी को अलविदा कहने वाले गुजरात के पाटीदार आंदोलन से निकले नेता हार्दिक पटेल ने कांग्रेस पर हिंदू विरोधी होने का आरोप लगाकर हमला बोला। हार्दिक पटेल ने ट्वीट कर कहा कि मैंने पहले भी कहा था कि कांग्रेस पार्टी जनता की भावनाओं को ठेस पहुंचाने का काम करती है, हमेशा हिंदू धर्म की आस्था को नुकसान पहुंचाने का प्रयास करती है। उन्होंने एक अन्य ट्वीट में कहा कि मैं कांग्रेस और उसके नेताओं से पूछना चाहता हूं कि आपको भगवान श्री राम से क्या दुश्मनी है, हिंदुओं से क्यों इतनी नफरत? सदियों बाद अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर भी बन रहा है, फिर भी कांग्रेस के नेता भगवान श्री राम के खिलाफ अनाप शनाप बयान देते रहे हैं।
अब तक की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए satyahindi.com के साथ।